गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज है अप्रैल 26, 2022 और हम लोग करने वाले हैं The Hindu newspaper की एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और रोज़ की तरह आपके लिए कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स लेके आया हूं। दोस्तों, पहले हम लोग देखेंगे कि फ्रंट पेज पे क्या न्यूज़ होने वाली है, फिर देखेंगे China- Russia के टाइज़ के बारे में, क्योंकि अभी इंडिया में एक डायलॉग चल रहा है जिसे कहते हैं रायसीना डायलॉग। ये वैसे वाला डायलॉग मूवी वाला नहीं है, इसका मतलब है क्या अभी आपको थोड़ी देर में बताऊंगा कि रायसीना डायलॉग क्या है। Labour Participation के बारे में बात करेंगे, कुछ नई फाइंडिंग्स सामने आई हैं। Military Spending के बारे में बात करेंगे। वैसे आपको बताता चलूँ कि इंडिया दुनिया का थर्ड लार्जेस्ट मिलिट्री स्पेंडर है भैया, बहुत ज़्यादा पैसा खर्चा किया जाता है मिलिट्री पे। Religious persecution के बारे में बात करेंगे। यूएसए की एक रिपोर्ट है, उसने इंडिया के बारे में कुछ अच्छी बातें नहीं बोली हैं। बेसिकली पाकिस्तान ने ऑब्जेक्ट किया है इंडिया के एक हाइडल पावर प्रोजेक्ट को। ये हाइडल प्रोजेक्ट का नाम क्या है और ये पूरा मामला क्या है वो आपको बताता चलूँगा। Patents क्या होता है, Patents के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे और यहाँ से कुछ MCQs भी आज हमारे पास हैं तो वो भी देख लेंगे। Electricity in South Asia, ये आज का editorial सेक्शन है। और वैसे एक छोटा सा टॉपिक हमारे पास जापान वाला भी है, जो जापान और रशिया के बीच में इस समय इशू चल रहा है ना, तो इसको हम लोग जियोग्राफी के पर्सपेक्टिव से ज़्यादा कवर करेंगे रादर देन जियोपॉलिटिक्स, ठीक है। क्योंकि जियोपॉलिटिक्स में तो इंटरनेशनल जो रिलेशन आता है उसमें हमारे लिए का ये कोई काम का ज़्यादा है नहीं, जापान रशिया के बीच में क्या चल रहा है। हाँ, इंडिया जापान के बीच में क्या रिलेशन है, इंडिया रशिया के बीच में क्या रिलेशन है, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है। पर जियोग्राफी के पर्सपेक्टिव से कुछ लोकेशन हम आपको यहाँ पे देख सकते हैं, क्योंकि वो कई बार आपको पूछ लेता है अगर कोई पर्टिकुलर प्लेस अगर न्यूज़ में रहता है तो। तो चलिए एक बार देखते हैं। लेकिन आगे जाने से पहले जो कल के हमारे तीस मार्का थे, जिन बच्चों ने बहुत सही आंसर दिए थे कल, एक्सप्लेन्ड आंसर दिए थे, हिडन स्टार करके इनका एग्जैक्ट नाम हमें नहीं पता है, लेकिन अभी स्टार हिडन है, एक बार सिलेक्शन हो जाएगा तो सबके सामने आ ही जाएंगे। I hope इनका सिलेक्शन हो, बहुत बढ़िया। डॉक्टर नाज पे तो हम सबको नाज है, क्योंकि जब भी कोई भी सवाल पूछा जाता है तो डॉक्टर नाज हमेशा सबसे पहले पार्टिसिपेट करती हैं, सबसे डिटेल्ड और बढ़िया आंसर लिखती हैं। निवेदिता गुप्ता ने कमाल कर दिया, बहुत ज़बरदस्त आंसर इन्होंने लिखा है। अभिनव कुमार, अभितेश बच्चन, मैं भी थोड़ा कंफ्यूज हो गया था, मुझे लगा अभिषेक बच्चन ना हो, पर अभितेश बच्चन बहुत बढ़िया। आ, तो ये बहुत अच्छा है। और let's see, आप ऐसे ही पार्टिसिपेट करते रहें। कल देखते हैं किन किन बच्चों का नाम आता है। तो अभी मैंने सोचा है कि रोज़ मैं लिस्ट लगाया करूँगा उन स्टूडेंट की जो यहाँ पे सबसे बढ़िया आंसर लिखेंगे। तो कंजूसी मत किया करो लिखने में यार, है ना। इतना दिन भर व्हाट्सएप करते हैं तो थोड़ा बहुत यहाँ पे भी कर लिया करो मेहनत, तो आपके फ्यूचर में काम आएगा। आ, तो एक बार देखते हैं दोस्तों फ्रंट पेज पे आज क्या हंगामा है। फ्रंट पेज पे जो सबसे पहली न्यूज़ है वो no limits to Russia China ties. तो बेसिकली बात ऐसा है कि इंडिया में चल रही है इस समय रायसीना डायलॉग, और रायसीना डायलॉग में जो है इसमें आप देख सकते हो प्रधानमंत्री जी किसके साथ बैठे हुए हैं, यूरोपियन कमीशन की प्रेसिडेंट उर्सुला वॉन डीर लियन के साथ बैठे हुए हैं। और इन्होंने एक बात बोली है कि अभी आप ये मत समझिए कि रशिया आपका फ्रेंड है, भैया अभी रशिया और China आ चुके हैं बहुत ही गहरी दोस्ती में। तो अगर इंडिया ये उम्मीद लगा के बैठा है कि जैसे पहले होता था नाइनटीन सेवेंटीज़ एटीज़ में कि रशिया हमारा साथ देता था, तभी ऐसा भूल जाओ। China और रशिया की दोस्ती की अभी कोई लिमिट नहीं है, वो किसी भी हद तक यहाँ पे जा सकते हैं, ऐसा उन्होंने कहा है। और ये कहाँ कहा है? ये कहा है रायसीना डायलॉग में। डायलॉग बेसिकली जैसे दोनों लोग आपस में डायलॉग कर रहे हैं, एक बातचीत, एक डिस्कोर्स होना, एक डिबेट होना किसी मुद्दे पे बैठ के, आ, मतलब अपने अपने विचार व्यक्त करना, उसको भी डायलॉग कहा जाता है। डायलॉग एक्सचेंज होते हैं। तो ये रायसीना डायलॉग क्या है, थोड़ा आपको मैं बताता चलूँ। रायसीना डायलॉग की एक्चुअली शुरुआत 2016 में हुई थी। और इसमें क्या होता है ना, हमारी एक पास एक थिंक टैंक है हमारे पास जिसे कहते हैं ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन, ORF। इसकी आप कभी वेबसाइट पे जाओगे ना, आपको मतलब मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड है इसकी वेबसाइट। ORF की वेबसाइट पे जाओगे आपको इंटरनेशनल रिलेशनशिप के बारे में बहुत बहुत बढ़िया यहाँ पे आपको आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे और अच्छी अंडरस्टैंडिंग जो UPSC के पर्सपेक्टिव से हमें चाहिए ना, वो डेवलप होती है। क्योंकि ये जो ORF ना एक तरह का NGO है, तो इसमें गवर्नमेंट का कोई ज़्यादा रोल है नहीं और एक बहुत ही रिस्पेक्टेड NGO है पूरी दुनिया भर में, एक थिंक टैंक माना जाता है जो कि इंटरनेशनल रिलेशनशिप के बारे में बात करता है। तो हाईली रिकमेंडेड है, नोट कर लो ORF, ठीक है। आप गूगल पे सर्च करना, इसकी वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। तो इन्होंने 2016 में शुरू किया था। इसमें दुनिया भर से अलग अलग स्टेक होल्डर्स आते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं। दूसरे कंट्रीज़ के CM भी, PM भी आते हैं, फॉर एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर्स आते हैं, मतलब बहुत सारे लोगों को जो रिस्पेक्टेड जर्नलिस्ट होते हैं सबको बुलाया जाता है यहाँ पे और उनके साथ बातचीत की जाती है। तो बहुत बढ़िया प्लेटफॉर्म है, पूरी दुनिया भर के लीडर्स यहाँ पे आके अपनी बातें एक्सचेंज करते हैं। और मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के साथ कोलैबोरेशन करके ORF इसको यहाँ पे आ, इंडिया में बेसिकली इसको होस्ट करते हैं, हम लोग होस्ट हैं। तो ये बस थोड़ा सा आर्टिकल है, इसमें कुछ खास था नहीं। Labour participation dips to 40% from 46 in six year. भैया पिछले छः सालों में Labour Participation घट के चालीस फोर्टी सिक्स से फोर्टी परसेंट रह गया है। Labour Participation का मतलब ये होता है कि जिन लोगों की लीगल एज होती है काम करने की, मतलब जब अठारह साल से प्लस हो जाते हो आप काम करते हो। देखिए कई तरह की चीज़ें होती है ना, एक तो वो लोग होते हैं जो एक्चुअल में काम ढूंढ रहे हैं और उनको काम मिल जाता है, है ना, एक तो होते हैं वो लोग। एक होते हैं जो काम ढूंढ रहे हैं लेकिन उनको काम मिलता नहीं है, और एक लोग ऐसे होते हैं जो अपनी मर्जी से ही काम नहीं करते हैं, है ना, खुद से काम नहीं करते हैं। तो जो लोग खुद से काम नहीं करते हैं उनके पास काम होते हुए भी उसे हम लोग ऐसा अनएम्प्लॉयड नहीं कहते हैं। लेकिन जो आदमी काम सर्च कर रहा है लेकिन उसको काम मिल नहीं रहा है, ये होते हैं अनएम्प्लॉयड। और जो काम सर्च किया उसने और उसको काम मिल गया, ये होते हैं हमारे एम्प्लॉयड। तो ये बेसिकली Labour Participation होती है। तो जिन्होंने जो काम जो काम कर मतलब सर्च किया जिनको काम मिल गया वो हमारे बेसिकली एम्प्लॉयड होते हैं। तो ये थोड़ा सा बस आपको पता होना चाहिए। अब ये रिपोर्ट आई है किसकी, centre for the monitoring Indian economy, C M I इसको बोला जाता है। ये एक तरह का प्राइवेट टाइप का प्लेटफॉर्म होता है जिसमें गवर्नमेंट का डेटा नहीं होता है। वैसे भी हमारे गवर्नमेंट ने एन एस एस ओ को तो बंद ही कर दिया था, जो हमारे सामने अनएम्प्लॉयमेंट का डेटा लेके आते थे। तो एन एस एस ओ और जब से सी एस ओ को मर्ज किया है तब से हमारे कंट्री में लीगल तौर पे सरकारी आंकड़े ऐसे कुछ भी नहीं है जो हमें ये बताएं कि इंडिया में क्या अनएम्प्लॉयमेंट का हाल है। तो सी एम आई जो है वो सबसे रिलायबल इस समय मेथड है जो कि हर एजेंसी और हम लोग कंसिडर कर सकते हैं जब इस तरह के आंकड़े सामने आते हैं। तो वो सी एम आई बहुत बड़ा बहुत बड़ा थिंक टैंक है, 1976 में इस्टेब्लिश हुआ था और दुनिया के गिने चुने थिंक टैंक में माना जाता है सी एम आई। और ये अनएम्प्लॉयमेंट के रिगार्डिंग, गवर्नमेंट पॉलिसीज़ के रिगार्डिंग अपने आंकड़े पेश करता है बेसिकली। तो इनका कहना है कि भैया only 40% of Indians of the legal working age were employed और were looking for the jobs in 2021 2022। और ये आंकड़ा 2016-17 में 46% था। मतलब इंडिया में ऐसे लोगों की संख्या घटी है जो काम ढूंढ रहे हैं या जो काम ढूंढ रहे हैं जिनको काम मिला है। एब्सोल्यूट टर्म में बात करें तो इंडिया का जो लेबर फोर्स जो है वो पहले कितना था, वो था 445 मिलियन, मतलब 44.5 करोड़ लोग, जो अभी घट के सिर्फ 43 करोड़ रह गए, मतलब दो ढाई करोड़ तो लोग आउट ऑफ जॉब ही हो गए पिछले छः सालों में। उनका खास कर बात आती है वीमेन की। वीमेन का Labour Participation भी कम हुआ है 2016 के बाद से। पहले ये जो है 22% हुआ करता था भैया, मतलब सॉरी, अभी ये घट के कितना रह गया, 9.2% रह गया है, 15% से घट के। तो देखो 6% से ज़्यादा का भी डिप हो गया है वीमेन पार्टिसिपेशन के अंदर। अगर आप मैन की बात करो तो मैन मतलब पुरुष, उनका परसेंटेज भी कम हुआ है 74 से 67। तो देखिए कहाँ 67 कहाँ 9। अभी कितना ज़्यादा हमारी कंट्री में महिलाओं को पार्टिसिपेट करने की ज़रूरत है लेबर मार्केट में, कोई मैच ही नहीं है भैया। अगर आप इस 9% को अगर आप 25 से 30% भी कर दो ना, तो इंडिया की जीडीपी 2% एक्स्ट्रा ग्रो करेगी। इस चीज़ पे हमें काम करने की ज़रूरत है। कितना इतना पोटेंशियल है, कितनी ऐसी वीमेन हैं जो काम करना चाहती हैं और जिनको काम मिल नहीं रहा है या फिर किसी और रीज़न की वजह से काम नहीं कर पा रही हैं, अगर वो भी लोग Labour Participation में आएंगी तो भैया इंडिया की जीडीपी 2% से ज़्यादा ग्रो कर सकती है। तो इस पे काम करने की हमें ज़रूरत है। The rate slid to 37.5% for 47 in the urban area. Urban area में पार्टिसिपेशन 44 से घट के 37 हो गया, ठीक है। रूरल एरिया में भी कम हुआ है बट उतना कम नहीं हुआ जितना अर्बन एरिया में हुआ, क्योंकि रूरल एरिया में क्या है, मनरेगा की वजह से या फिर एग्रीकल्चर सेक्टर में लोग पार्टिसिपेट कर लेते हैं। अर्बन एरिया में वो अपॉर्चुनिटी होती नहीं है, तो थोड़ी अर्बन एरिया में जॉब लॉस एक्चुअली ज़्यादा होता है रूरल एरिया के कंपेरिजन में, ठीक है। तो अगर हम टेक्निकल टर्म की बात करें तो ये है थोड़ा सा इसके बारे में और कुछ जानने की ज़रूरत आपको है नहीं। हाँ, ये women issues, women participation and all that, उसके पीछे रीजंस क्या क्या है, उसका सोल्यूशन क्या क्या हो सकता है, वो आप जो है डेफिनेटली मेंस के पर्सपेक्टिव से पढ़ सकते हो।
अगर आप इंटरेस्टेड हो लिखने में, एक तो आंसर के लिए क्वेश्चन मैं आपको दे सकता हूँ, ठीक है। आप यहाँ पे सीधा सा क्वेश्चन है, what do you understand by labour force participation, ठीक है जी। तो ये तो हो गया आपके क्वेश्चन का पहला पार्ट। उसके बाद कहता है discuss the reasons <coughs> sorry behind low women labour participation participation in India and suggest some solutions, ठीक है जी। तो वन, चलिए थोड़ा आपको लेवरेज देते हैं 250 वर्ड्स, ठीक है, एंड 15 मार्क्स। तो आप चाहो तो क्वेश्चन भी इसमें आराम से लिख सकते हैं। ये देखिए थोड़ा यूपीएससी क्या करता है, वो आपको हो सकता है पूरा इंडिया ना देके आपको यहाँ पे वो अर्बन एरियाज़ में भी बोल सकता है, ठीक है, इन अर्बन एरियाज़। तो ये क्वेश्चन तब भी बनता है आपका, तो थोड़ा क्वेश्चन को ट्वीक इधर से उधर वो डेफिनेटली कर सकता है। तो ये आप जो है लिख के डेफिनेटली उसको सबमिट करवा सकते हो। फिर अगला आर्टिकल जो आता है दोस्तों हमारे पास आता है, India is the third highest military spender in 2021। और ऐसा किसने कहा? ऐसा कहा है सिप्री ने, Stockholm International Peace Research Institute, दुनिया के सबसे टॉप सबसे रिस्पेक्टेड थिंक टैंक में माना जाता है सिप्री को। एकदम इंडिपेंडेंट है, किसी का दबाव नहीं मानता, बढ़िया रिसर्च करता है, ज़बरदस्त वाली। ज़्यादातर जो ये रिसर्च करता है किसके बारे में करता है? Military Spending के बारे में करता है, डिसआर्मामेंट के बारे में करता है, सिक्योरिटी वगैरह वो उसके बारे में करता है। तो इनका कहना है कि 2021 में इंडिया ने सबसे ज़्यादा यहाँ पे पैसा खर्चा किया है मिलिट्री के ऊपर। आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो 2017, 2018, 19 ने जो है वो किस तरह से यहाँ पे ग्रो कर रहा है। और देखिए जो ये ग्रे कलर वाला है ये किसका है? ये यूएसए का है ऑफ कोर्स, ठीक है। जो ये आपका डार्क मरून टाइप का नज़र आ रहा है ये आपको जो, जो है वो China का है, राइट। ऊपर से जो ऊपर ये रेड वाला है ये आपका जो है यूरोप का है। तो इन्होंने तो इस हिसाब से दिखा रखा है। ऊपर जो ब्लू वाला है वेस्ट एशिया का है। लेकिन अगर आप कंट्री के हिसाब से देखो तो अमेरिका, China और भैया फिर यहाँ पे इंडिया, अगर आप इंडिविजुअल कंट्री के हिसाब से देखो, ये है पूरा खेल। रशिया और China का अगर आप बात करो, ये दोनों कंट्री दुनिया का 52% डिफेंस पे खर्चा करते हैं, और अगर इंडिया को भी मान के चलो तो 62%।
बाकी सारी दुनिया बाकी बची हुई 38 में और ये तीन कंट्री 62 में। कितना ज़्यादा Military Spending हम लोग करते हैं। इंडिया को करना मजबूरी है क्योंकि इंडिया की तरफ पाकिस्तान है, एक तरफ China है, तो हम सेल्फ डिफेंस के लिए डेफिनेटली हमें करना पड़ता है। China की कुछ मजबूरी है और कुछ वो थोड़ा सा शरारती बच्चा भी है, है ना। तो कुछ यूएसए यूरोप जो है उसके अगेंस्ट में है, तो उसको लगता है कि मुझे अपना डिफेंस स्ट्रॉन्ग करना चाहिए। और फिर थोड़ी उसकी एक्सपेंशनरी पॉलिसी भी है, तो उसके लिए भी मिलिट्री पावर, इकोनॉमिकल पावर से आपका काम नहीं चलता। जब तक आप मिलिट्री पावर नहीं होते हो तो तब तक आपको सुपर पावर नहीं बोला जाता है। तो सुपर पावर बनने की थोड़ी सी ज़्यादा जल्दी है China को, तो उसका अपने रीजंस हैं। यूएसए के अपने रीजंस हैं डेफिनेटली। यूएसए का एम्पायर है, उसको इतना बड़ा एम्पायर मैनेज करना पड़ता है, है ना, वर्ल्ड ऑर्डर को सेट करना पड़ता है, तो यूएसए के अपना अपनी वो है रीजंस हैं। तो ये जो है पूरे का पूरा मामला है, थोड़ा सा आप इसको चाहो तो इसको देख सकते हो। लेकिन डेफिनेटली पिछले साल आ, से जो है यूरोपियन यूनियन और इस साल से स्पेशली यूरोपियन यूनियन का डिफेंस बजट जो है वो कम से कम ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज़ होने वाला है, क्योंकि यूक्रेन और रशिया के क्राइसिस की वजह से। तो फ्यूचर में उनको भी अभी थोड़ा सा डर लगने लगा है कि भैया अगर उनके ऊपर कल को रशिया ने किसी ने अटैक कर दिया तो अपने को कैसे प्रोटेक्ट करेंगे, अमेरिका कब तक कहाँ तक आएगा, अमेरिका भी लिमिटेशन है ना, इसलिए यूरोप भी अपने डिफेंस को यहाँ पे स्ट्रॉन्ग करेगा डेफिनेटली। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इंडिया रिप्रेस्ड क्रिटिकल वॉइसेस। वैसे हमारे लिए कोई खास रिपोर्ट ये है नहीं टू बी ऑनेस्ट, क्योंकि कोई यूएन रिपोर्ट तो ये है नहीं है। ये एक यूएसए के अंदर एक एनजीओ टाइप का है, वैसे तो बाई पार्टीशन होता है ये, कोई दबाव मतलब में काम नहीं करता है। यूएसए की गवर्नमेंट का इसमें कोई हाथ नहीं है, क्योंकि रेगुलरली यूएसए की गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ करते हैं, तो यूएसए गवर्नमेंट के साथ भी इनका बहुत अच्छा रिलेशन है नहीं वैसे। तो United States Commission on the International Religious Freedom, तो दुनिया की बहुत सारी कंट्री है जहाँ पे वो उनके बारे में सर्वे करता है, रिसर्च करता है, बताता है कि भैया वहाँ पे रिलीजियस फ्रीडम का क्या हाल चाल है। तो इंडिया को इन्होंने जो है एक कंसर्न वाली कैटेगरी में बेसिकली रखा है और कहा है कि 2021 में इंडिया में जो रिलीजियस फ्रीडम है वो सिग्निफिकेंटली वर्स हुई है। आप कमेंट सेक्शन में अपना ओपिनियन बता सकते हो कि आपको लगता है कि पिछले कुछ सालों में इंडिया में जो रिलीजियस जो जो चीज़ें हैं वो और ज़्यादा ख़राब हुई हैं, रिलीजियस फ्रीडम के ऊपर क्या फ़र्क पड़ा है। क्योंकि देख हम अपनी कंट्री में रहते हैं ना, तो अपनी कंट्री को और अच्छे से ऑब्जर्व कर सकते हैं। बाहर वाले आके करें तो इससे अच्छा हम लोग अपना ओपिनियन भी डेफिनेटली बता सकते हैं। तो घर के अंदर कुछ चीज़ें गलत हो रही है तो उसको डेफिनेटली पिन पॉइंट करना चाहिए। जब तक पिन पॉइंट नहीं करेंगे तो सोल्यूशन कैसे आएगा, है ना। गलतियों को अगर नज़रअंदाज करते रहेंगे तो सोल्यूशन बेटा कभी भी नहीं निकलेगा। सोल्यूशन तभी निकलेगा, उनको पहचानिए, उनके ऊपर बात कीजिए, फिर उसका जो है सोल्यूशन निकालिए, है ना। तो कंट्री को रखा है इन्होंने country of the particular concern में। कई सारी कंट्री के और भी इन्होंने नाम लिए हैं, Saudi Arabia, Vietnam, China, Iran, Iraq and all that, वो सारी कंट्री हैं। लेकिन इन इंडिया में जो इन्होंने अपना जो कैटेगरी उसको डाउन किया है रेटिंग को, उसके कुछ रीजंस बताए हैं, कुछ एग्जाम्पल दिए हैं बेसिकली। जैसे आप जो है कश्मीर में जो है खुर्रम परवेज़ का एग्जांपल, उनको उनको अरेस्ट किया गया फ्रीडम ऑफ रिलीजन के उसमें। फादर स्टैन स्वामी जो है जिनको यूएपीए में कोरेगांव वाले केस में अरेस्ट किया गया था, उनकी जेल में ही मृत्यु हो गई थी अनफॉर्चुनेटली। और जैसे नॉन एनजीओज़ के ऊपर अटैक हो रहा है सरकार के द्वारा एफआरसीए का यूज़ करके, कई सारे स्टेट में एंटी कन्वर्जन लॉ बनाए गए हैं, है ना। तो और भी कई सारे रीजंस दिए हैं जिसकी वजह से इन्होंने कहा है कि इंडिया में रिलीजियस फ्रीडम एक्चुअली में डिस्ट्रॉय हुई है, काउ विजिलेंटी और वो सारी की सारी चीज़ें, है ना। तो ये थोड़ा आपको पढ़ना है तो पढ़ सकते हो। यूएसए की गवर्नमेंट इसको अप्रूव नहीं करती है, इसको बिल्कुल भी, स्टेट वहाँ के स्टेट से कोई खास रिलेशन नहीं है, क्योंकि बार बार जो है यूएसए को भी गरियाते रहते हैं। Pakistan object to hydel project, तो ये चेनाब रिवर के ऊपर बेसिकली हम तो हाइडल प्रोजेक्ट बना रहे हैं। एक का नाम है रैटल और एक का नाम है क्वार। पहले तो आपको ये दोनों नाम याद रखने हैं, कहाँ पे है, चेनाब रिवर में। चेनाब रिवर का जो असली नाम, असली नाम तो नहीं नहीं कहूँगा, चेनाब रिवर इसको सिर्फ जे एंड के के अंदर कहा जाता है। एक्चुअल में चेनाब रिवर दो रिवर से मिलके बनी है, एक का नाम होता है चंद्र और एक का नाम होता है भागा। तो भैया हिमाचल प्रदेश के अंदर इसको कहा जाता है चंद्रभागा। जब ये जे एंड के में एंट्री करती है then it is called Chenab river. ठीक है जी, ये आपको पता होना चाहिए। चेनाब रिवर जो है वो लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है किसकी, इंडस की। लॉन्गेस्ट कौन सी है आप मुझे कमेंट सेक्शन में जल्दी से जल्दी बता दो। ये भी बताओ कि चेनाब रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होती है। ठीक है जी, आसान है, बहुत आसान है। आ, लेकिन ये ऑब्जेक्ट किया है चेनाब रिवर के ऊपर। क्यों ऑब्जेक्ट किया है? क्योंकि हमारे पास एक ट्रीटी हुई थी नाइनटीन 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 सिक्सटी के अंदर, जिसमें जो ऊपर वाली तीन रिवर हैं इंडस, झेलम और चेनाब, इनको यूज़ करने का अधिकार किसको मिला है? पाकिस्तान को। नीचे वाली जो रिवर है सतलुज, ब्यास और रावी, इनको यूज़ करने का अधिकार किसको मिला है? इंडिया को। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इंडिया चेनाब, झेलम को और इंडस को यूज़ नहीं कर सकता, कर सकता है, लेकिन उसके लिए कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं। मतलब आप उसके फ्लो को चेंज नहीं कर सकते, वाटर को कम नहीं कर सकते। जिसे हम जो जो है run of river run of river project बोला जाता है उनको। तो चेनाब रिवर के ऊपर कुछ भी अगर इंडिया चेनाब पे या झेलम पे कोई भी हम लोग प्रोजेक्ट लगाते हैं तो डेफिनेटली पाकिस्तान को ऑब्जेक्ट करना लाजमी सी बात है, वो करेगा ही। और फिर वो कंप्लेंट कर सकता है। कहाँ पे कंप्लेंट होती है? वो कंप्लेंट होती है जी वर्ल्ड बैंक पे, क्योंकि जब ये ट्रीटी हुई थी तो इसमें वर्ल्ड बैंक भी एक पार्टी था, तो वो जो डॉक्यूमेंट के ऊपर सिग्नेचर हुए हैं उसके ऊपर वर्ल्ड बैंक के उस समय के जो डायरेक्टर थे उनका भी सिग्नेचर हुआ है। तो वर्ल्ड बैंक से अगर काम नहीं चलता तो फिर ये लोग इंटरनेशनल कोर्ट में भी जा सकते हैं, उस ट्रीटी के अंदर ये भी लिखा हुआ है। तो अभी दो महीने पहले इंडिया से हमारे कुछ डेलीगेट्स पाकिस्तान में गए थे, तो वो समय समय पे आते रहते हैं, क्योंकि हमारा जो इंडस जो कमेटी है, कमीशन है, उसमें दोनों कंट्रीज़ इन रिवर्स के ऊपर कोई भी प्रोजेक्ट लेती हैं, तो उसकी इन्फॉर्मेशन एक दूसरे को देनी पड़ती है कि हम लोग कैसा प्रोजेक्ट बनाएंगे, उसकी टेक्नोलॉजी क्या होगी, कितना वाटर यूज़ करेंगे, कितने पावर प्लांट हम लोग लगाने वाले हैं, वो सारी इन्फॉर्मेशन। तो अगर किसी को कोई डाउट होता है तो उसको डाउट को वो रेज़ कर सकता है। जैसे पाकिस्तान ने अभी लेटेस्ट मीटिंग में कुछ डाउट क्रिएट किए थे, जैसे पाकल दुल प्रोजेक्ट के ऊपर या कलनाई प्रोजेक्ट के ऊपर या किरू प्रोजेक्ट के ऊपर, इनके ऊपर उन्होंने कहा था कि भैया हमें डाउट है। तो ये हमारे बीच में आपस में चलता रहता है बेसिकली। तो उसके अलावा किशन गंगा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, वो उसमें भी काफ़ी दिक्कतें आई थी, सलाल, बगलीहार, दुलहस्ती वगैरह, है ना, कई सारे प्रोजेक्ट हैं। तो करता रहता है पाकिस्तान इस तरह की चीज़ें। तो उसी उसी एक कड़ी में एक और आप एग्जांपल यहाँ पे जोड़ सकते हो कि भैया रैटल और क्वार चनाब रिवर में बना रहे हैं। एग्जाम सीधा सा में सीधा सा Prelims में पूछता है that these projects और these hydro electric projects were recently in news, तो वो कौन सी रिवर पे हम उसको कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, तो बोलेंगे आपको सतलुज, ब्यास, कावेरी, गंगा, कुछ भी बोल सकते हैं। तो बस ये आपको नाम याद रखना है, ज्योग्राफी वाले टॉपिक से इसको कवर किया हम लोगों ने। आगे बढ़ते हैं। India entities filed 1.3 lakh patent from 2015 to 2021। They also filed more than 9500 patents in the USA। तो ये पेटेंट होता क्या है भाई, है ना, ये बड़ी सोचने वाली बात है। देखिए, मान लो मैंने कोई डिस्कवर किया, कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी मैंने डिस्कवर की कि जिस टेक्नोलॉजी का यूज़ करके इंसान जो है वो पानी के ऊपर चल सकता है, है ना, हो सकती है ना। तो अगर मैंने कोई ऐसी टेक्नोलॉजी किया तो मैं इंश्योर करूंगा कि उस टेक्नोलॉजी का यूज़ कोई और नहीं करे, क्योंकि भैया मैंने उस टेक्नोलॉजी को डेवलप करने में टाइम दिया है, मैंने उसमें अपना पैसा लगाया है और मैंने अपना दिमाग लगाया है, है ना, अपना इंटेलेक्ट लगाया है। तो जब इतना समय बर्बाद करूँगा मैं, समय पैसा सब कुछ, तो वो इसका मतलब उसको यूज़ करने की टेक्नोलॉजी का अधिकार भी मेरा ही होना चाहिए, कोई और उसको याद नहीं कर सकता, क्योंकि ये मेरी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, मैंने अपने दिमाग का यूज़ करके बनाई है। या कोई मैं सॉन्ग बनाता हूँ, गाना मैंने बनाया, कोई म्यूज़िक बनाया, कुछ भी, वो मेरी प्रॉपर्टी है ना, तो कोई और उसको यूज़ ना कर सके, उसके लिए उसको प्रोटेक्ट किया जाता है। हाँ, अगर कोई और यूज़ करेगा तो उसको मेरे से परमिशन लेनी पड़ेगी और बदले में मुझे कुछ पैसा भी देना पड़ेगा। वो डिपेंड करता है कि आप कैसे डील करते हो उस बंदे के साथ। तो इसे कहा जाता है, तो उसके लिए पेटेंट करवाया जाता है। तो पेटेंट का अगर आपने अपने प्रोडक्ट को करवा लिया तो इसके बाद कोई और आदमी उसका यूज़ नहीं कर सकता। ये होता है पेटेंट, राइट। और लोग पेटेंट करवाते हैं और टेक्नोलॉजी का किसी ने कुछ ना कुछ डेवलप करते हैं, फिर वो उसको बेच भी देते हैं, ये भी बहुत लोग करते हैं। तो इंडिया ने जो है 1.3 लाख पेटेंट जो है वो बेसिकली यहाँ पे इशू किए हैं। इंडिया जैसे हमारे डब्ल्यू टी ओ के अंदर जो आईपीआर है, ठीक है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, तो उसके तहत इसको प्रोटेक्ट किया जाता है। इंटरनेशनल कंट्रीज़ में एक दूसरे के लेके जो पेटेंट होते हैं वो उसका मिसयूज़ नहीं कर सकते, तो आईपीआर रिजीम के तहत उसको किया जाता है। इंडिया में भी कुछ ऐसे खास प्रोडक्ट होते हैं जो कि इसी कैटेगरी में आते हैं। ऐसा जो पेटेंट कैटेगरी में नहीं आते, लेकिन उनको खास एक, एक उनको आइडेंटिटी मिली, आइडेंटिटी मिली हुई है, कोई और उसका यूज़ नहीं कर सकता। जैसे अगर आप यहाँ पे, जैसे आगरा का पेड़ा, आगरा का पेठा होता है, सॉरी पेड़ा नहीं होता। पेठा कहाँ, पेड़ा कहाँ का होता है? मथुरा का होता है ना, हाँ मथुरा का पेड़ा और आगरा का पेठा। तो ये वहाँ के नाम से जाने जाते हैं और इनकी कुछ खास बातें होती हैं, तो इनको प्रोटेक्ट किया जाता है सरकार के द्वारा। तो भैया जो मथुरा का पेड़ा है वो उसको करनाल में नहीं बना सकता, उसको चंडीगढ़ में नहीं बना सकता, वो सिर्फ मथुरा में ही बनेगा, समझ रहे हो बात को? तो इसको प्रोटेक्ट किया जाता है, इसे कहते हैं जियोग्राफिकल इंडिकेटर्स, जीआई, क्योंकि वो वहाँ के पर्टिकुलर लोकेशन जियोग्राफी से को उन्हें इंडिकेट करते हैं कि अगर उस पेड़े को खाते हो तो आपको पता चल जाएगा यार ये पेड़ा तो मथुरा का है, है ना, इस तरह की चीज़ होती है। तो उसके बारे में एग्ज़ाम में रेगुलरली सवाल आते हैं, एक दो क्वेश्चन पूछ लेता है वो जीआई के रिगार्डिंग, तो, तो उसी से जो है हम लोगों ने यहाँ पे चार MCQs निकाले हैं। आसान है, सिंपल है, एकदम बढ़िया है। एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप पार्टिसिपेट इसमें करोगे। Which of the first Indian product to get geographical indicator, पहला ऐसा कौन सा प्रोडक्ट था? चार ऑप्शन आपके सामने हैं। जीआई टैग जो है वो कौन से एक्ट के तहत दिया जाता है वो है। कुछ नाम हम लोगों ने यहाँ पे दिए हुए हैं, ठीक है, जैसे चक हाउ, ये ब्लैक राइस होता है मणिपुर, आपको बताना है कि इसमें से कौन सा करेक्टली मैच्ड है वो आपको बताना है। उसके अलावा एक टॉलरेंट राइस वैरायटी होती है जो कि सलाइन वाटर के अंदर ग्रो होती है, वो कौन से स्टेट का करेक्टर है और वो वहाँ का जीआई टैग भी उसको मिला हुआ है। आपके पर्टिकुलर स्टेट में आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हो तो कम से कम मुझे आप जो है दो तीन ऐसे जीआई इंडिकेटर्स बताओ, जो भी बच्चे हमारे एनालिसिस सुन रहे हैं ना, तो वो आप बता सकते हो। सवाल आता है भैया यहाँ से एग्जाम में, रेगुलरली सवाल आते हैं। The quarrel over Kuril island, मैंने आपको बताया था पहले ही कि जापान और रशिया के बीच में हो रहा है झगड़ा, और वो झगड़ा किसको लेके है? वो झगड़ा है कुछ आइलैंड्स को लेके। क्या नाम है उन आइलैंड का? क्यूर-, कुरिल आइलैंड। तो पहले भी हम लोगों ने इसको किया था, थोड़ा सा आपको बस हल्का सा दिखाऊंगा, ज़्यादा डिटेल में जाने का ज़रूरत है नहीं। तो ये देखिए क्यूरिल आइलैंड की लोकेशन अगर आपको मैं दिखाता हूँ, ये जो ब्लैक कलर के आपको नज़र आ रहे हैं यहाँ पे, ये हैं आपके क्यूरिल आइलैंड्स, ठीक है। ये जो ब्लैक कलर का नज़र आ रहा है ना, ये देखिए, ये ब्लैक कह रहा हूँ सॉरी, ये रेड कलर का, ये आपका क्यूरिल आइलैंड है। तो इसके एक तरफ क्या है, सी ऑफ ओखोत्स्क, ये भी आपने ध्यान रखना है। सी ऑफ ओखोत्स्क के ये साउथ ईस्ट में पड़ता है। जापान का जो नॉर्दर्न मोस्ट आइलैंड है होक्काइडो आइलैंड, ठीक है, होक्काइडो आइलैंड का जो है नॉर्थ ईस्ट में पड़ता है। ये कुछ कुछ लोकेशन बस आपको नाम यहाँ पे पता होनी चाहिए कि जो क्यूरिल आइलैंड है इसके नॉर्थ में क्या है, क्यूरिल, ये देखिए सारे क्यूरिल आइलैंड हैं ये, लेकिन ये वो जो स्पेशल वाले हैं ये रशिया के कंट्रोल में है बेसिकली। तो रशिया ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान इनको कंट्रोल किया था और तब से लेके अभी तक ये रशिया के अंडर में ही हैं। लेकिन दोनों कंट्रीज़ पे क्लेम करती हैं। पिछले 25-30 सालों में जापान ने इनके ऊपर कोई ख़ास, अ, क्लेम नहीं किया था, लेकिन क्योंकि यूक्रेन वाला इशू चल रहा है तो जापान को लगता है चलिए ठीक है मैं भी थोड़ा अपॉर्चुनिटी देख लेता हूँ यहाँ पे। तो जापान ने इसको, जापान इसको बेसिकली नदर्न आइलैंड के नाम से जाना जाता है, ये रशिया में इसको क्यूरिल आइलैंड कहा जाता है। लेकिन दोनों ने अपने अपने क्लेम करते हैं।
तो जापान जो है वो कुछ और ट्रीटी को दिखाता है, रशिया कुछ और पास्ट के ट्रीटी को दिखाता है, दोनों उसके ऊपर बेसिकली क्लेम करते हैं। तो देखिए अकॉर्डिंग टू जापान, जापान कहता है कि nineteen, eighteen fifty five, eighteen seventy five ये मेरा हुआ करता था, बाद में आपने उसको ले लिया। जब रशिया कहता है कि भाई ऐसा नहीं है, जो सैन फ्रांसिस्को ट्रीटी हुई थी 1951 में, उसके तहत इन आइलैंड के ऊपर रशिया की सोवरेनिटी को मान लिया गया था। जापान कहता है कि ये इसको मैं नहीं मानता क्योंकि ये ट्रीटी ज़बरदस्ती करवाई गई थी, इसलिए मैं इसको खारिज करता हूँ, मैं सिर्फ उनको मानूंगा जो 1855 में हुई थी और 1875 में हुई थी। एक्चुअली फर्स्ट वॉर और 1905 में भी एक ट्रीटी हुई थी जिसे कहा जाता है पोर्ट्समाउथ ट्रीटी, क्योंकि 1904 1905 में जापान और रशिया के बीच में वॉर हुआ था जिसमें जापान जीत गया था। उस समय जापान ने इन आइलैंड को रशिया से ले लिया था। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद रशिया ने दोबारा से उनको ले लिया। तो इनके बीच में क्यूरिल आइलैंड को लेकर ये चलता रहता है, क्योंकि जापान और रशिया बहुत बार वॉर जाब में जा चुके हैं, first world war, second world war, उससे भी पहले चलता रहता है। तो काफ़ी टेंशन है इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में, और जब से यूक्रेन वाला इशू है तो डेफिनेटली वो टेंशन और भी ज़्यादा बढ़ गई है। तो इन ट्रीटीज़ के नाम थोड़ा बहुत आप यहाँ पे देख सकते हो, हालांकि एग्जाम में यूपीएससी में ये सब नहीं पूछने वाला है, आ, बस वो आपसे क्यूरिल आइलैंड की थोड़ा बहुत लोकेशन आपसे पूछ सकता है, वो बस आपने यहाँ पे देख लेना, इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंस मैं इस आर्टिकल को नहीं देने वाला हूँ। आगे बोलते हैं दोस्तों, the goal of the energy secure South Asia, ये जो है बिजली को लेके है, इलेक्ट्रिसिटी को लेके है कि साउथ एशिया में क्या स्टेटस है बिजली का, कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, क्या क्या चैलेंजेस हैं, क्या स्टेटस है बेसिकली। तो स्टेटस की अगर हम लोग बात करें तो शुरुआत की कुछ लाइंस में आपको कुछ फैक्ट्स नज़र आएंगे। ये फैक्ट्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट होते हैं मेंस के एग्जाम में। Prelims में इस तरह के फैक्ट डेफिनेटली नहीं पूछे जाते हैं इतने क्लोज फैक्ट्स, बट मेंस में कुछ आपके यहाँ पे काम आ जाते हैं। मान लो आपके पास क्वेश्चन आ गया एग्जाम में, discuss the problem of electricity in overall South Asia and suggest some measures, पूछ सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बोल सकता है आपसे in the in the backdrop of recent happenings, अगर आप लिखना चाहो ये क्वेश्चन तो आपको लिखवा भी सकता हूँ। ठीक है जी, इसको मैं रेज कर देता हूँ क्योंकि सारे, कई सारे क्वेश्चन बोलते हैं सर मेंस के लिए आंसर क्वेश्चन वगैरह दे दिया करो। कोशिश करता हूँ मैं कभी कभार देने की, लेकिन रेगुलर बेसिस पे स्टूडेंट लिखते नहीं हैं, हम सिर्फ आर्टिकल का नाम वो निकल जाते हैं। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो अगर आपको इंटरेस्टेड हो, अगर आप लिखने में, तो क्वेश्चन आपको दे देता हूँ मैं, discuss the problems problem of access to electricity. वो इलेक्ट्रिसिटी भी आपको दे सकता है और पावर भी दे सकता है। Discuss the problem of access to electricity और पावर इन साउथ एशिया। अब वो, वो डिपेंड करता है एग्जाम में आपको साउथ एशिया भी दे सकता है, इंडिया स्पेसिफिकली भी दे सकता है इन साउथ एशिया, ठीक है। और सिंपल सा बोलेगा Suggest some measures, इरेज कर देता हूँ, सजेस्ट सम सॉल्यूशंस। बहुत आसान सा क्वेश्चन है। तो इस तरह के क्वेश्चन में क्या होता है कि आपको कुछ फैक्ट्स बताने पड़ते हैं, तभी तो बताओगे प्रॉब्लम। ऊपर ऊपर से लिखोगे बहुत प्रॉब्लम है, बिजली के कट लगते हैं, क्लाइमेट चेंज है, नहीं नहीं, वो आपके आपकी स्टेटमेंट के ऊपर बिलीव ही नहीं करेगा। वो स्टेटमेंट बहुत जेनरिक हो जाती है, सिंपल साधारण स्टेटमेंट होती है। आपको अपनी स्टेटमेंट के इसको जो है किसी फैक्ट के साथ उसको बैक करना पड़ता है, उसको सब्सटेंशिएट करना पड़ता है। जब तक वो नहीं करोगे तो आपकी भाषा में वज़न नहीं आएगा। अगर हम लोग ऊपर ऊपर से बोल दें कि यार हमारे देश में जो है वीमेन पार्टिसिपेशन बहुत कम है, अच्छा जी, क्या आपका ये ओपिनियन है या कोई फैक्ट है? ओपिनियन उतना मैटर नहीं करता है जितना अगर आप उसको जब फैक्ट के साथ बैकअप करते हो ना, तब आपके ओपिनियन के अंदर वज़न आता है। ऊपर ऊपर से बोलने से कुछ नहीं होता है। तो इसीलिए इस तरह के फैक्ट्स जो है ज़रूरी होते हैं, खासकर जो वीमेन रिलेटेड रहते हैं, जो सोशल इश्यूज़ के रिगार्डिंग जो चीज़ें रहती हैं। तो कुछ जो शुरुआती आपको फैक्ट यहाँ पे नज़र आएंगे डेफिनेटली। अभी रिसेंटली बांग्लादेश ने अपनी कंट्री के अंदर हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिफिकेशन अचीव किया, तो बांग्लादेश को बहुत बहुत बधाई हो। और मालदीव ने, भूटान ने, श्रीलंका ने पहले ही कर लिया था दो हज़ार उन्नीस में। इंडिया में अभी हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिफिकेशन नहीं हुआ है, इंडिया में अभी सिर्फ नाइन्टी फोर पॉइंट फोर परसेंट ही हुआ है। अफगानिस्तान में भी हम लोगों से ज़्यादा इलेक्ट्रिफिकेशन एक्चुअली है, नाइन्टी सेवन पॉइंट सेवन परसेंट। पाकिस्तान में हालत काफ़ी ख़राब है, वहाँ पे अभी तक सिर्फ सेवेंटी फोर परसेंट के लगभग ही इलेक्ट्रिफिकेशन हुआ है। खैर, तो ये पूरे साउथ एशिया की हम लोगों ने पिक्चर यहाँ पे देखी है। आ, कोशिश कर रहे हैं कि सारे के सारे कंट्री के कहीं ना कहीं से इसको बढ़ाया जाए। और जब हम लोग इलेक्ट्रिसिटी की बात करते हैं तो भूटान के अंदर सबसे चीपेस्ट इलेक्ट्रिसिटी है साउथ एशिया में, और भैया इंडिया के अंदर सबसे महंगी इलेक्ट्रिसिटी है, क्योंकि हम तो कोल बेस्ड ही रहते हैं और कोल बहुत सारा इंपोर्ट भी करते हैं। भूटान के अंदर हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा है, तो वो बिजली पैदा करते हैं, सस्ती बिजली पैदा होती है। तो ये है थोड़ा सा। लेकिन इन पूरी कंट्री, सब कंट्रीज़ का एम क्या है? तो ऑब्वियस सी बात है, एम तो हमें पता ही है कि हम लोगों को रिलायबल बिजली पहुंचानी है, क्वालिटी इलेक्ट्रिसिटी लोगों तक पहुंचानी है। एम तो यही है। एक रेट भी ज़्यादा नहीं होने चाहिए, एक्सेस भी ज़्यादा होनी चाहिए, और जो बिजली हम लोग पैदा करते हैं वो ग्रीन एनर्जी से भी आए। इस तरह के कुछ गोल हम लोगों ने अपने लिए रखे हुए हैं, लेकिन इनके आसान नहीं है गोल को अचीव करना। क्या चैलेंजेस हैं इन गोल को अचीव करने में? बहुत सारे चैलेंजेस हैं। सबसे बड़ा चैलेंज तो जनरेशन का ही है, कैसे बिजली पैदा करोगे, है ना, बहुत खर्चा होता है भैया बिजली पैदा करने में। उसके बाद आता है कि बिजली पैदा तो करोगे लेकिन कौन से सोर्स से करोगे? आप कोल से करोगे, गैस से करोगे, पेट्रोल डीजल से करोगे, कैसे न्यूक्लियर से करोगे, कैसे करोगे ना, वो भी बहुत बड़ी चीज़ है। फिर बात आती है ट्रांसमिशन की। लंबी लंबी ट्रांसमिशन लाइन बिछानी पड़ती हैं, उसमें सिर्फ खर्चा ही नहीं होता है बल्कि ट्रांसमिशन में लॉस भी होता है इलेक्ट्रिसिटी का, है ना, ये भी बहुत बड़ी समस्या है। अब आपने बिजली पैदा कर दिया तमिलनाडु में, वहाँ से बिजली पहुँचानी है दिल्ली में, क्या वो सारा ट्रांसमिशन में ही लॉस हो जाएगा, है ना। डिस्ट्रीब्यूशन वाली बहुत बड़ी समस्या है। रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन की तो और भी बड़ी समस्या है। रिसर्च एंड डेवलपमेंट में काफ़ी कम हम लोग पैसा खर्चा करते हैं। एनवायरमेंटल इश्यूज़ भी हैं, अगर आप कोल थर्मल वगैरह से करोगे तो वो भी इश्यूज़ हैं। एनर्जी कंजर्वेशन वाली प्रॉब्लम है, ह्यूमन रिसोर्स नहीं है भैया, लोग ही नहीं है काम करने के लिए। अब आप यहाँ पे किसी को भी उठा के थोड़े ना काम करवा सकते हो, उसके पास स्किल होना चाहिए ना, ट्रेनिंग होनी चाहिए, तो वो नहीं है। समस्या बहुत सारी है और सिर्फ यही समस्या नहीं, उसके बाद समस्या आती है कि हमारे यहाँ पे कंट्रीज़ के बीच में आपस में भी अच्छे से बनती नहीं है, आपस में झगड़ रहे हैं, पाकिस्तान हमसे झगड़ रहा है, हम नेपाल से झगड़ रहे हैं, सब आपस में झगड़ रहे हैं। तो एक उनके बीच में कोलैबोरेशन कोऑपरेशन भी नहीं है बेसिकली, अलग अलग, और सभी कंट्री के अंदर जो है उनकी अप्रोच अलग अलग है। भूटान ज़्यादातर जो है वो हाइड्रो के ऊपर फोकस करता है, नेपाल ज़्यादातर वो जो है वो जो वो ऑयल के ऊपर फोकस करता है, बांग्लादेश जो है वो गैस के ऊपर फोकस करता है, इंडिया कोल के ऊपर फोकस करता है। हमारा 55% इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन कोल से ही होता है। तो सब कंट्री का अप्रोच भी अलग अलग है, उनकी जो जियोपॉलिटिक्स रिलेशन है वो भी डिफरेंट है, तो जिसकी वजह से सारी चीज़ें नहीं हो पा रही हैं। आ, लेकिन अगर आप इलेक्ट्रिफिकेशन करते हो ज़्यादा से ज़्यादा इकोनॉमी का, कंट्री का, तो आपको बहुत बेनिफिट भी होते हैं। आपकी जो ओवरऑल इकोनॉमी है, इनकम है, वो ग्रो करती है। अब आप एक चीज़ को देखिए कि आपने कोई फैक्ट्री बनाई और उस फैक्ट्री के अंदर आपने ये कहा कि मैं एक साल के अंदर एक लाख जूते उसको प्रोड्यूस करूँगा मैं, ठीक है, आप मैन्युफैक्चर उसको करने वाले हो, और आपने उसके हिसाब से मशीन लगाई, उसके हिसाब से प्लांट लगाया, उसके हिसाब से लोगों को हायर किया, सब चीज़ें आपने एक लाख जूतों के हिसाब से करी। तो उसके जो मशीनें हैं भैया, मशीनें बिजना बिजली के थोड़ी ना चलेंगी। अब मान के चलिए आपकी जो मशीन है, अगर वो दिन में अठारह घंटे अगर काम करती हैं, तब वो जाके एक हज़ार जूते पैदा करती हैं, राइट। लेकिन आपको बिजली मिलती है सिर्फ बारह घंटे के लिए, तो छः घंटे तो आपके वेस्ट हो गए ना भाई। फैक्ट्री आपने लगाया, मशीन आपने डाली, कैपेसिटी है आपके पास, लेकिन कैपेसिटी होने के बावजूद भी आप प्रोड्यूस नहीं कर पा रहे हो क्योंकि बिजली के कट लग रहे हैं। जो साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं यहाँ पे इंडस्ट्रियल मैन्युफैक्चरिंग की जो कम होती है उसका रीज़न एक ये भी है, हम अपनी ऑप्टिमल ऑप्टिमम जो हमारी कैपेसिटी होती है उतना प्रोड्यूस करते ही नहीं है। बिजली के कट लगते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बोटल नेक्स होती हैं, आ, काम नहीं, काम करने के लिए जो स्किल्ड वर्कर चाहिए वो हमारे पास नहीं होते हैं। तो बहुत बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। लेकिन अब अब ये सारी चीज़ें कर दोगे तो डेफिनेटली इकॉनमी ग्रो करेगा। और ज़्यादा जब इलेक्ट्रिसिटी होती है और उसमें जो इन्वेस्टमेंट आती है, अब ह्यूमन पार्टिसिपेशन बढ़ेगा, है ना, वो सारी सारी चीज़ें। इलेक्ट्रिसिटी बैकबोन है ना यार, बैकबोन है, इलेक्ट्रिसिटी के बिना कुछ है ही नहीं, सब चीज़ें तो इलेक्ट्रिसिटी से चल रही हैं। एनर्जी एनर्जी बैकबोन है पूरी दुनिया की, कैसे चलेगा एनर्जी के बिना, तो वो चीज़ें हैं। हालांकि हम लोग प्रोग्रेस भी कर रहे हैं। यहाँ पे जो एक बहुत बहुत ज़बरदस्त चीज़ जो इस आर्टिकल के अंदर मुझे मिली, हालांकि हम लोग उसको मेंशन कर सकते हैं, एक क्वेश्चन आपसे वो पूछ सकता है कि इलेक्ट्रिसिटी को आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से कैसे रिलेट कर सकते हो, या फिर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की बात कहीं पे भी आती है तो वहाँ पे आप इलेक्ट्रिफिकेशन वाला एक डेफिनेटली एंगल जोड़ सकते हो। हमारे पास सत्रह जो सेवनटीन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हैं जिनमें से कई गोल जो है वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड हैं। तो डेफिनेटली जब हम लोग इलेक्ट्रिफिकेशन करेंगे तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को भी अचीव करने के बहुत पास पहुंच जाएंगे। देखिए कई सारे की बोली बात इसने बोली है, जैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हमारे पास सेवन है जो कहता है ensure access to affordable, reliable, sustainable and the modern energy. तो ये तो सीधा सीधा इलेक्ट्रिसिटी की बात कर रहा है, goal number seven. Goal line number भी है जो इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करता है, इंक्लूसिव और सस्टेनेबल इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात करता है, तो ये भी बिना बिजली के नहीं होगा। तो बिजली बहुत ज़रूरी है सस्टेनेबल डेवलपमेंट को अचीव करने में। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर फोर ये किसकी बात करता है? ये क्वालिटी एजुकेशन की बात करता है, लाइफ लॉन्ग लर्निंग की बात करता है। तो भैया जब तक लोगों के घरों में बिजली नहीं पहुंचाओगे तो वो लोग डिजिटल एजुकेशन को कैसे अचीव कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे ना। अगर आप स्कूल के अंदर बिजली नहीं होगी, स्कूल के अंदर टीवी नहीं चलेगा, उसमें कंप्यूटर नहीं चलेंगे, तो कैसे एजुकेशन मिलेगा? तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट फोर ये भी आपका इलेक्ट्रिफिकेशन से रिलेटेड है। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो कि है पॉवर्टी के रिगार्डिंग, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल किसके रिगार्डिंग है? Ensure healthy and promote well being of all the ages. भैया बिजली नहीं होगी तो आप ये सब चीज़ें कैसे इंश्योर करोगे? तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से भी आप इनको जोड़ के देख सकते हो, ठीक है। फिर हमारे पास सबसे बड़ा चैलेंज आता है किसका? ग्रीन ग्रोथ का, ग्रीन एनर्जी का। अब एनर्जी तो आपको चाहिए, लेकिन वो एनर्जी ऐसी होनी चाहिए जो ग्रीन सोर्सेज से आए, है ना, ग्रीन हाउस गैसेज का एमिशन कम करे। तो उसके बारे में बताया है। इंडिया ने अभी अभी ग्लासगो में मोदी जी गए थे तो उन्होंने कहा कि हम लोग ट्वेंटी सेवेंटी तक नेट जीरो अचीव करेंगे, तो इसके लिए हमें ग्रीन एनर्जी के अंदर इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत है। हमने पहले जो हमारा टारगेट था ट्वेंटी थर्टी का वो फोर फिफ्टी गीगावाट था रिन्यूएबल एनर्जी से, अभी टारगेट हम लोगों ने बढ़ा के उसको फाइव हंड्रेड गीगावाट कर दिया है। तो टारगेट हम लोगों ने अपने लिए बहुत हाई रखा है, तो डेफिनेटली उस टारगेट को अचीव करने के लिए ग्रीन एनर्जी में इन्वेस्टमेंट भी चाहिए, हमें पैसा भी चाहिए, और सिर्फ एनर्जी और पैसे से भी काम नहीं चलेगा ना, आपको वो इम्प्लीमेंट भी करना पड़ेगा ग्राउंड लेवल पे। तो और जिसमें सिर्फ सरकार की एक तरफ से काम नहीं चलेगा ना, एक हाथ से ताली थोड़ी ना बजेगा, लोगों का पार्टिसिपेशन भी चाहिए उसके लिए। तो वो सारा सारा हम लोगों को करना है। और मज़े की बात यह है कि जो साउथ एशिया है वो रिसोर्स रिच है इस मामले में, कमी हमारे पास कुछ नहीं है। हाइड्रो पावर की हमारे पास कमी नहीं, सोलर की नहीं, विंड की नहीं, जियोथर्मल, बायोमास, कुछ भी आप बोलिए, रिसोर्स खूब हैं, रॉ मटेरियल खूब है। अब उस रॉ मटेरियल को आपने फाइनल प्रोडक्ट के अंदर सिर्फ उसको ट्रांसफ़र करना है, जो हम लोग यहाँ पे नहीं कर पा रहे हैं। बांग्लादेश ने इसको कैसे अचीव कर लिया? बांग्लादेश की वैसी पर कैपिटा इनकम हम लोगों से हाई हो गई है, बट बांग्लादेश का अचीव करने का यहाँ पे सबसे बड़ा रीज़न है कि वहाँ पे जो रिमोट एरियाज़ हैं, जो दूर दराज के जो गांव हैं, वहाँ पे लोगों ने रूफटॉप सोलर पैनल लगा रखे हैं, जिसकी वजह से अपनी बिजली की ज़रूरतों को वो लोग पूरा करते हैं। तो होगा क्या? होना ये चाहिए कि जो साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं, भूटान, इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान है, वो सब मिलके आपस में ग्रिड बनाएं, एक दूसरे की ज़रूरतों को समझें, जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी सरप्लस है उसको डेफिसिट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं भैया, तब आप जो है एक इंक्लूसिव गोल लेके जा सकते हो। और ऐसा नहीं है कि हम लोग इसके लिए कुछ कर नहीं रहे हैं, हमारे पास डेफिनेटली कुछ प्लान्स हैं, जैसे बांग्लादेश भूटान इंडिया पाइपलाइन की हम लोग बात करते हैं, म्यांमार बांग्लादेश इंडिया पाइपलाइन की बात करते हैं, तापी पाइपलाइन पहले हम लोग कर चुके हैं इसके बारे में बात अच्छी खासी, वो सब चीज़ें हैं, करते तो हैं। और कुछ कंट्री देखिए, सारी कंट्री की तो आपस में भैया यारी दोस्ती है नहीं, झगड़े वगड़े भी सब होते रहते हैं, लेकिन कुछ कंट्री कोलैबोरेट करती हैं। जैसे इंडिया 1200 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी बांग्लादेश को हम लोग उनको ट्रांसपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं, बेसिकली फ्री में नहीं करते हैं, बदले में पैसा लेते हैं, अच्छा खासा मोटा पैसा लेते हैं। भूटान भी हम लोगों को अपना 70% जो एनर्जी है उसको इंडिया को ट्रांसफर करता है, तो हम लोग भी भूटान को पैसा पे करते हैं। नेपाल भी इंडिया को फोसिल फ्यूल्स भी करता है और बिजली भी एक्सपोर्ट करता है। तो क्योंकि भूटान, नेपाल, बांग्लादेश ये फिर भी इनके रिलेशन ठीक ठाक हैं, लेकिन इतने कोलैबोरेशन से काम नहीं चलेगा, और भी कोलैबोरेशन करनी पड़ेंगी। तो वे फॉरवर्ड में आप क्या लिख सकते हो अपने आंसर के अंदर भैया? पहले तो ये है ग्रीन एनर्जी को बूस्ट करिए, सबसे बड़ी बात तो वो है। दूसरी बात, better building design practices, climate roof infrastructure proof infrastructure. तो आप ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर भी बनाइए जो बिजली की खपत कम करे, और अगर बिजली की खपत खपत करता भी है तो वो ग्रीन हाउस गैसेस को कम रिलीज़ करे। तो उस केस में आप जो है रिसर्च करिए, बेटर बिल्डिंग्स बनाइए, है ना, वो सारी की सारी चीज़ें हैं। Flexible monitor framework, integrated resource plan and the support renewable energy. तो आप ऐसा प्लान बनाइए जिसमें, जैसे हम लोगों ने कल बात किया था, हम लोगों ने कहा था कि किस तरह से सोलर पावर को हम लोग ग्रिड के साथ जोड़ के देख सकते हैं, है ना, जिसमें हम लोग वन सन वन वर्ल्ड और वन ग्रिड की बात करते हैं। उस तरह की चीज़ें आप साउथ एशिया के लिए भी करके देख सकते हो एक एक्सपेरिमेंट के बेसिस पे। और सिर्फ गवर्नमेंट सेक्टर से काम दोस्तों नहीं चलेगा, प्राइवेट सेक्टर की इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और एक्चुअली प्राइवेट पार्टिसिपेशन बढ़ भी रहा है। हमारी भूटान, इंडिया, बांग्लादेश वगैरह में 40 से 50% जो आज इस समय इलेक्ट्रिसिटी का डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह सब हो रहा है वो प्राइवेट प्लेयर के थ्रू ही हो रहा है। तो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप भी कर सकते हो फ्यूचर के लिए। तो ये कुछ सजेशन डेफिनेटली आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके अलावा बेसिकली बात यह है कि जब सजेशन की हम लोग बात करते हैं तो सिर्फ आप ग्रीन एनर्जी के ऊपर ही फोकस मत करना, है ना, और भी डायमेंशन है डिस्कस करने के लिए। तो वो सारी चीज़ें आप अपने आंसर के अंदर डेफिनेटली यहाँ पे लिख सकते हो। और यहाँ पे कुछ खास था नहीं, बाकी ये सारी चीज़ें लगभग लगभग हम लोगों ने यहाँ पे कर लिया है। आ, लेकिन कुछ Additional Articles आज काफ़ी आए हैं जो आप डेफिनेटली पढ़ सकते हो। जैसे यहाँ पे सीजीआई के ने बोला है जे एंड के को लेके, तो जब हम लोगों ने आर्टिकल 370 को हटाया सरकार ने, तो वो केस सुप्रीम कोर्ट के अंदर चल रहे हैं, दो साल से अटके हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने भी बोला है कि जब समर वेकेशन के बाद वो आएंगे वापस से तो इसको डेफिनेटली इसकी सुनवाई करेंगे और फाइव बेंचेस बेंच जजेस की जो है बेंच इसको सुनेगी। तो लेट्स होप 370 पे आगे फ्यूचर में क्या होता है, तो वो आप डेफिनेटली पढ़ सकते हो। यहाँ पे इन्फ्लेशन के बारे में एक छोटा सा आर्टिकल है, इसको आप थोड़ा देख सकते हो। Open to implement uniform civil code in Himachal, अभी होगा कि नहीं होगा आई डोंट थिंक सो, क्योंकि कोर्ट में मामला जाएगा, तो आप देख सकते हो। Navy to review security scenario वगैरह इतना ज़्यादा करने का ज़रूरत नहीं है। तो डेफिनेटली दोस्तों आप ये कुछ कर सकते हो। लेकिन जो स्टूडेंट हमारे प्लेटफॉर्म पे पहली बार आए हैं उनको मैं बताता चलूँ कि हम लोगों ने 2022 के लिए अभी अपने टेस्ट सीरीज़ टेस्ट सीरीज़ तो हमारी खैर पहले से लॉन्च थी ही। हम current affairs के लिए हम लोगों ने एक कोर्स लॉन्च किया है जो कि आप डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हो। सात तारीख से ये शुरू होने वाला है, ठीक है। और हर सैटरडे आपकी क्लासेस होगी आठ से लेकर ग्यारह बजे तक रात को। आठ हज़ार के लगभग इसकी फ़ीस है और बहुत बढ़िया से कवरेज आपका बढ़िया से होगा। और 2023 के मेंस तक ये आपका सेशन जाने वाला है। आपको वीकली current affairs दिया जाएगा, क्विज दिया जाएगा, मैगजीन वगैरह मिलेगी, सब कुछ आपको बढ़िया से हमें मिलने वाला है। और हमारा फाउंडेशन कोर्स है जो हम लोग दो तीन दिन में स्टार्ट कर रहे हैं, और उसके बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए तो व्हाट्सएप नंबर आपको दिया हुआ है, इस पर कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप फॉर्म भरिए, एडमिशन लीजिए और अपनी तैयारी को शुरुआत करिए। तो अभी तक हम लोग सिर्फ न्यूज़पेपर कर रहे थे, लेकिन अभी थोड़ा सा एक स्टेप आगे बढ़ने की ज़रूरत है। तो दोस्तों इसी के साथ यहीं पे ख़त्म करते हैं सेशन को। Thank you very much, all the best, जय हिंद।